Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, Rajasthan state के registration आज से स्टार्ट हो रहे हैं। Rajasthan state की counseling के लिए इस बार दो सबसे बड़े चेंजेस किए गए हैं। पहला चेंज ये है कि जो भी कैंडिडेट राजस्थान की counseling में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उनको ऑफलाइन डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाना होगा। जब application form फिल करेंगे तो उनको सेंटर चुनना होगा कि कौन से सेंटर पर ये डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाना है और किस डेट और टाइम को करवाना है, ये कैंडिडेट को सेलेक्ट करना होगा ऑनलाइन फॉर्म फिल करते समय। तो जो भी आप ये सेंटर और डेट एंड टाइम सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग उस सेंटर पर जाकर के आपको सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाने होंगे। उस राउंड के लिए जो भी कैंडिडेट डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाएगा वो उस राउंड के लिए एलिजिबल होगा counseling के लिए। अब ये ऐसा क्यों रखा गया है, तो ये मेरे अकॉर्डिंग मैं ये बता रहा हूँ, हालाँकि अभी तक ऑफिशियल आया नहीं है, जैसे ही इंफॉर्मेशन बुलेटिन आ जाएगा उसमें ऑफिशियली अनाउंस हो जाएगा, लेकिन मैं मेरे अकॉर्डिंग ये बता रहा हूँ कि हो सकता है राजस्थान का जो थर्ड राउंड है इस बार वो ऑनलाइन हो और उसकी वजह से ये डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई पहले ही करवा रहे हों। ये मैं मेरी तरफ से अपने पॉसिबिलिटी बता रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है इस बार राजस्थान का जो थर्ड राउंड है वो ऑनलाइन हो सकता है, जिसकी वजह से ये डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाए जा रहे हैं, ऐसा मेरा मानना है। हालाँकि इंफॉर्मेशन बुलेटिन जैसे ही आएगा मैं आपको कंफर्म कर दूँगा इसके बारे में। तो ये सबसे बड़ा चेंजेज है। दूसरा चेंज ये है कि सिक्योरिटी मनी है वो इस बार इंक्रीज कर दी गई है। पहले सिक्योरिटी मनी 10,000 EWS और यूआर कैटेगरी के लिए हुआ करती थी और पांच हजार रुपए OBC, MBC, SC, ST candidate के लिए हुआ करती थी और private के लिए 1 लाख हुआ करती थी। लेकिन इस बार जो चेंज किया है, government में जो दो प्रकार की सीटें होती हैं, government seat और पेमेंट seat, तो government seat के लिए 50,000 सिक्योरिटी मनी कर दी गई है इस बार, और जो पेमेंट seat है उनके लिए यहाँ सिक्योरिटी मनी 2 लाख कर दी गई है इसमें। और इसके बाद में जो private के लिए है वो 5 लाख सिक्योरिटी कर दी गई है। तो ये सबसे बड़ा चेंजेस है। तीसरा चेंज एक और ये भी हुआ है कि जो पहले registration fees 2000 रुपए हुआ करती थी वो अभी 2500 कर दी गई है जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, और बाकी कैटेगरीज के लिए 1500 कर दी गई है। ओबीसी के लिए भी 2500 रुपीज है यहाँ पर registration fees, तो ये भी बढ़ा दी गई है। पहले 2000 हुआ करती थी ओबीसी, यूआर और ईडब्ल्यूएस के लिए, और एससी एसटी के लिए 1200 हुआ करती थी, लेकिन ये अभी ये भी इंक्रीज कर दी गई है। तो ये सबसे बड़े जो चेंजेस हैं इस बार ये counseling में, राजस्थान की counseling में देखने को मिल रहे हैं। अभी मैं आपको यहाँ पर शेड्यूल बता देता हूँ पूरा। अब इससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये सिक्योरिटी मनी भी क्यों बढ़ाई गई है। तो ये सिक्योरिटी मनी इसलिए बढ़ाई गई है seat ब्लॉकिंग को रोकने के लिए, यानी कि एक ही कैंडिडेट के पास में दो दो सीटें हुआ करती थी, यानी कि वो दो seat रोक के रखता था स्टेट में भी और ऑल इंडिया में भी। अभी स्टेट की seat छोड़ने के लिए पहले उसको पांच हजार का नुकसान हुआ करता था, वहां अभी पचास हजार का नुकसान होगा। तो हर एक स्टूडेंट इस प्रकार से एक ही स्टूडेंट दो दो seat नहीं रख पाएगा।
तो इसको रोकने के लिए ये सिक्योरिटी मनी इंक्रीज की गई है। अब मैं आपको यहाँ शेड्यूल बता देता हूँ पूरा। तो राजस्थान की वेबसाइट हर साल चेंज होती है, इस बार भी ये चेंज होकर के www.rajugneet2024.org हो गई है। तो इसकी वेबसाइट पर जैसे ही विजिट करेंगे आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, वहां पर भी आपको फॉर्म अप्लाई करना है। तो एक बार हम नोटिफिकेशन देख लेते हैं, इसकी पूरी डेट देख लेते हैं या कौन सी डेट को क्या इवेंट है। तो इसके application form दो पार्ट में फिल किए जाते हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में आपको आ, कुछ डिटेल फिल करके और उसके बाद में registration fees डिपॉजिट करनी होती है और उसके बाद में पार्ट टू आपको अप्लाई करना होता है इसमें। अब इसमें जो पार्ट वन है, इस पार्ट वन में आपको ये पार्ट वन और टू सिक्सटीन से लेकर के ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त तक आपको ये करना है ऑनलाइन एप्लीकेशन। इसकी लास्ट डेट ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी फोर होगी पार्ट वन और पार्ट टू दोनों की इसमें। अब लास्ट डेट जो रहेगी ऑनलाइन application form सबमिट करने की वो ट्वेंटी फर्स्ट को रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक रहेगी। अब इसमें जो डॉक्यूमेंट्स आपके वेरीफाई होंगे ऑफलाइन डॉक्यूमेंट्स वो 17 से लेके 22 अगस्त तक हो जाएंगे। मैंने आपको बताया कि आपको application form फिल करते समय टाइम, डेट और सेंटर सेलेक्ट करना होगा। ये मेरे ख्याल से जो सेंटर हैं वो medical college ही दिए जाएंगे। जैसे हर एक डिस्ट्रिक्ट में आजकल medical college हैं तो हर एक डिस्ट्रिक्ट के medical college दे दिए जाएंगे, तो वो उन पर आप सेंटर सेलेक्ट करके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवा सकते हैं ऑफलाइन के लिए। तो ये 10 बजे से लेके शाम 4 बजे तक का इसमें टाइम रहेगा। अभी जो इसमें डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाएंगे उसमें पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, डिफेंस, पैरामिलिट्री और एनआरआई कैंडिडेट भी शामिल होंगे इसमें। यहाँ पर पहले यहाँ पर शामिल होंगे। जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, डिफेंस के हैं, पैरामिलिट्री के हैं, एनआरआई कैंडिडेट हैं, इनके दो बार डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे। एक तो सभी के साथ ही होंगे जो ऑफलाइन है, सेंटर सेलेक्ट करना होगा, और दूसरा उनके जो दूसरे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे वो जयपुर होंगे, वो पहले की तरह ही होते हैं वैसे ही होंगे वो। तो इसके बाद में जो प्रोविजनल वेरिफिकेशन लिस्ट आएगी वो पीडब्ल्यूडी, डिफेंस, पैरामिलिट्री, एनआरआई के लिए वो 22 अगस्त को आ जाएगी, यानी कि जयपुर।
सुबह के आठ बजे।
इनको कौन कौन से कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना है उनके लिए 22 अगस्त को लिस्ट आ जाएगी। इसके बाद में इनका वेरिफिकेशन होगा 23 अगस्त को। 23 अगस्त को एसएमएस medical college में इनका वहां पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। तो ये जो कैंडिडेट हैं इनका दो बार डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो गया, एक तो 22 तक वो जो सेंटर सेलेक्ट करेंगे वहां भी होगा और एक फिर एसएमएस में होगा 23 अगस्त 24 को। तो ये दो बार डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा।
इनका, इन कैंडिडेट्स का। अब प्रोविजनल Seat Matrix 23 अगस्त को आ जाएगी और इसमें मेरिट लिस्ट है वो 24 अगस्त को आ जाएगी और जो पीडब्ल्यूडी डिफेंस जिनके ऑलरेडी वेरीफाई हो गए डॉक्यूमेंट्स उनकी 24 अगस्त को वो लिस्ट आ जाएगी। अब सिक्योरिटी डिपॉजिट के बारे में बात करें तो सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको 24 अगस्त से लेकर 27 अगस्त तक करनी है। तो इसमें जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है वो पचास हजार you are E W S सभी कैंडिडेट्स के लिए हो गए जो government में admission लेना चाहते हैं। इसमें इस बार कोई कैटेगरी नहीं रखी गई है। दो लाख रुपए जो पेमेंट seat लेना चाहते हैं government कॉलेज में उनके लिए है, ये भी सभी कैटेगरी के लिए है। पांच लाख रुपए private में लेना चाहते हैं उनके लिए, पांच लाख एनआरआई के लिए और दस हजार रुपए जो bds में admission लेना चाहते हैं जो government हो चाहे private हो उनके लिए टेन थाउजेंड रुपीज यहाँ registration fees रखी गई है कैंडिडेट के लिए। अब जो कैंडिडेट दो लाख डिपॉजिट करेंगे वो दस हजार वाली seat भी ले सकते हैं, उनको वो ये नहीं है कि दो लाख अलग से करना पड़ेगा और government seat ले रहे हैं तो दस हजार उनको अलग से करना पड़ेगा। जो private लेना चाहते हैं पांच लाख रुपए उन्होंने डिपॉजिट कर रखा है तो वो सभी सीटों के लिए एलिजिबल हैं, यानी कि वो government भी फिल कर सकते हैं, मैनेजमेंट भी फिल कर सकते हैं, वो एनआरआई हैं तो एनआरआई की seat और private की seat भी फिल कर सकते हैं वो, यानी कि सभी seat फिल कर सकते हैं। अब चॉइस फिलिंग का देखते हैं, तो आप जैसे ही सिक्योरिटी डिपॉजिट कर देंगे आपके पास चॉइस फिलिंग का ऑप्शन अनेबल हो जाएगा। ये 24 अगस्त से लेकर 27 अगस्त तक रहेगा, यानी कि आपको ऑनलाइन चॉइस फिल करनी है यहाँ पर। उसके बाद में आप 28 अगस्त को जो आपने ऑनलाइन application form फिल किया है उसका प्रिंट ले सकते हैं आप। 29 अगस्त को रिजल्ट आ जाएगा और इसके बाद में 30 से 5 सितंबर तक, 30 अगस्त से 5 सितंबर तक आप fees आपको डिपॉजिट करनी है। यहाँ पर जो प्रेस्क्राइब fees है वन ईयर की वो डिपॉजिट करनी है और फिर रिपोर्ट करना है एसएमएस medical college जयपुर में। आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होंगे, दो कॉपी इसमें आपका जो भी है डॉक्यूमेंट्स उसकी दो दो कॉपी होंगी, तो ये फाइव सितंबर तक आपको रिपोर्ट करना है। बाकी आगे के राउंड से वो आपको बाद में बता दिए जाएंगे कौन सी डेट को क्या होगा और सेशन शुरू हो जाएगा फर्स्ट अक्टूबर 2024 को। अब ज्यादातर स्टूडेंट का ये क्वेश्चन होगा कि क्या ये इस प्रकार की जो कार्रवाई है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की, क्या हर राउंड में होगा? तो हाँ, मैं आपको ये बता दूं कि राजस्थान में हर राउंड में registration होते हैं और हर राउंड में ही ऐसी कार्रवाइयां होती हैं, तो ये इवेंट्स हर राउंड में ही होंगे आगे वाले राउंड्स में, यानी कि जो second राउंड में डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाना चाहते हैं, जो first round की छुट्टी हुई कैंडिडेट हैं वो second में भी करवा सकते हैं, थर्ड में भी करवा सकते हैं, इसके बाद में स्ट्रे में भी करवा सकते हैं। तो राजस्थान में ये फैसिलिटी दी जाती है ऑल इंडिया की तरह। तो जो कैंडिडेट छूट जाते हैं वो लास्ट में registration कर सकते हैं हर एक राउंड में, और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का भी ये हर एक में प्रोविजन रहने की पॉसिबिलिटी है यहाँ पर। अब यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि देखो, मैंने आपको बताया है कि जो पीडब्ल्यूडी, डिफेंस, पैरामिलिट्री और एनआरआई कैंडिडेट हैं उनको दो बार डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाने होंगे। एक तो जो सेंटर चुनते हैं वहां करवाना होगा और एक फिर आपको जयपुर एसएमएस medical college में, वो सिर्फ उन्हीं को करवाना है जो पीडब्ल्यूडी डिफेंस पैरामिलिट्री और एनआरआई कैंडिडेट हैं, उनको जयपुर प्रेजेंट होकर वहां अपना जो डिफेंस का ये सर्टिफिकेट है वो वहां पर डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करवाना होगा। वो 23 अगस्त को ही करवाना है जयपुर एसएमएस medical college में। registration fees का मैंने बता दिया है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज है और पंद्रह सौ रुपए S C S T S T A candidates के लिए है, जो पच्चीस सौ रुपए you are EWS OBC और एमबीसी कैंडिडेट के लिए है, राजस्थान के जो डोमिसाइल कैंडिडेट हैं उनके लिए है ये fees. तो ये सारा शेड्यूल है, ये मैंने आपको कंडीशन बता दी है। फिर भी इसके जैसे ही इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी हो जाएगा उसमें क्या कंडीशन रहती है वो मैं आपको बता दूंगा, और इसका registration कैसे करना है आपको स्टेप बाय स्टेप जैसे ही इसके registration स्टार्ट हो जाएंगे मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि इसके registration अभी स्टार्ट हुई नहीं है। फिर भी मैं आपको एक सिंपल सी स्टेप बता देता हूँ। एप्लीकेशन पार्ट वन पर आपको क्लिक करना है और इस प्रकार की डिटेल फिल करने के बाद में वैलिडेट पर क्लिक करना है। अभी स्टार्ट हुई नहीं है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक, जैसे ही स्टार्ट हो जाएंगे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप का वीडियो बना करके बता दूंगा। तो ये जानकारी थी Rajasthan state के शेड्यूल के बारे में, चेंजेस के बारे में, और ये सारा का सारा प्रोसेस से मैंने आपको बता दिया है कि कैसे राजस्थान की counseling होगी, इस बार क्या-क्या चेंजेस हुए हैं और ये चेंजेस क्यों हुए हैं। आप मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।